Hello everyone, welcome to my channel Vishu tutorial में। तो कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग class 8 का wow maths book है एक्सरसाइज 2.1 का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 को सॉल्व करने वाले हैं। तो जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन है उस पर क्लिक कर दें। और यदि आप हमारे ग्रुप से ऐड होना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है six two zero one nine zero one double six seven, ठीक है। इस पर व्हाट्सएप करके आप चाहे तो हमारे ग्रुप में ऐड हो सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे बच्चों ने अपना नंबर ऐड करवा चुके हैं ग्रुप में, और जो लोग नहीं करवाए हैं और हमारे चैनल पहली बार हैं, अगर चाहते हैं कि आप ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं तो हमें इस नंबर पर व्हाट्सएप करें, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 8 हमारा क्या है देखिए। By what number should minus five by eight का power minus two is divided so that the quotient is minus three by में टू, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है कि क्या वो ऐसा नंबर है, वह कौन सा नंबर है जिसे हम लोग माइनस फाइव बाई एट का पावर माइनस टू को डिवाइड करें ताकि हमें जो क्वोशेंट आए वो हमारा माइनस थ्री बाई टू आ जाए, ठीक है। तो इसे कैसे देखेंगे देखिए, मान लेंगे कि let the number should be divided be x, ठीक है। उस नंबर को हमने क्या मान लिया कि वो नंबर कौन सा हमारा एक्स है, ठीक है। अब क्या कर रहा है देखिए, क्वेश्चन के अनुसार या फिर हम लोग जानते हैं एक बात, ये वाला फॉर्मूला आप लोग जानते होंगे, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder, ठीक है। ये होते हैं आप लोग का फॉर्मूला, ये आप लोग पढ़ते आ रहे होंगे, आप लोग को पता भी होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन में देखेंगे by what number should be minus five eight का power minus two divided by, यानी ये हमारा क्या है, ये हमारा डिवाइडेंड है। तो डिवाइडेंड हमारा दिया हुआ माइनस फाइव बाई में एट का power minus two is equal to divisor, किससे डिवाइड किया जाए ये हमें नहीं मालूम है, ठीक है। तो उसको हमने क्या माना है कि let the number should be divided भी, वो कौन सा नंबर है, वो हमारा है एक्स, हमने एक्स मान लिया है, ठीक है। इनटू क्वोशेंट, वो रहा the quotient is minus three by two, quotient हमारा क्या आना चाहिए माइनस थ्री बाई टू, यानी कि क्वोशेंट हमारा दिया हुआ है माइनस थ्री बाई में टू प्लस रिमाइंडर नहीं दिया हुआ है, तो इसका मतलब क्या है, रिमाइंडर हमारा क्या है, जीरो है, ठीक है। तो अब देखिए माइनस फाइव बाई एट का पावर माइनस टू है, पावर हमारा क्या है माइनस में, इसे हमें प्लस में करना होगा। तो क्या करेंगे, इसको रेसिप्रोकल कर देंगे तो हमारा प्लस में हो जाएगा, ठीक है।
तो आइए कर देते हैं इसे पॉजिटिव यानी प्लस में। तो देखिए एट बाई में माइनस फाइव का पावर टू हो जाएगा is equal to x into minus three by में टू, प्लस करेंगे तो वही हो जाएगा, ठीक है। तो माइनस थ्री बाई में टू इंटू एक्स करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, या छोड़िए यहाँ पे माइनस थ्री बाई में टू ही रखते हैं। अब देखिए माइनस थ्री बाई टू इधर क्या है, प्लस में है, सॉरी इंटू में है, इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड में। तो एट का पावर टू कहने का मतलब एट एट जा सिक्सटी फोर बाई में माइनस फाइव का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। Twenty five divided by minus three by में टू is equal to x, ये होगा, ठीक है। अब क्या है यहाँ पे हमारा डिवाइड में है, माइनस थ्री बाई टू क्या है हमारा डिवाइड में है, और डिवाइड जब मल्टीप्लाई में चेंज होता है हमारा क्या होता है साइन चेंज। तो एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा सिक्सटी फोर बाई में twenty five into two by में माइनस थ्री, ठीक है, इतना होगा। अब देखिए कटने वाला है क्या, टू से ये तो नहीं कटेगा, थ्री से कटेगा, देख लेते हैं, थ्री से भी ये नहीं कट रहा है, तो हमारा क्या हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्सटी फोर टू जा कितना होता है, सिक्सटी टू जा twenty one hundred twenty, one hundred twenty eight by में ये कितना हो जाएगा सेवेंटी फाइव, और ये माइनस में यानी कि minus one hundred twenty eight by में सेवेंटी फाइव, ये हो जाएगा आंसर। यानी कि अगर इसे हम लोग इतना से डिवाइड दें तो हमारा क्वेश्चन क्या आ जाएगा, माइनस थ्री बाई टू आ जाएगा, ठीक है।